अच्छा आशीष जी आज के टाइम पे इतनी बारिश हो रही है और इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइसेस होते हैं वो भी मतलब काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं।
इसका मेन जो प्रॉब्लम है वो है humidity.
ऐसा कोई डिवाइस है जिससे कि ये चीज़ें मेंटेन रहें?
ये जो humidity है ये 60 से ऊपर जाएगी तो आपके जो इक्विपमेंट्स हैं वो अपने आप ख़राब होने चालू हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि इक्विपमेंट मेरा ख़राब क्यों हो रहा है।
ये जो humidity है इसकी वजह से भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है राइट?
यस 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 बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल ठीक है और इसी कारण से ही जो हम प्रोडक्ट लाए हैं वो है Carrier का dehumidifier.
ओके। जैसे बारिश हो रही है तो बाहर से भीग के आए तो एलर्जी हो गई या जनरली हम अ, कहीं ट्रैवल करके आए तो एलर्जी हो गई तो ऐसे चीज़ों में कैसे ये हेल्प कर सकता है हमारी?
जो आप बात कर रहे हैं एलर्जी की, एलर्जी क्या है? ये बेसिकली एयरबोर्न डिसीज़ है जो बैक्टीरिया, फंगस, वायरसेस वगैरह हुए। डॉक्टर भी आपको क्या दवाई देता है? इन्हीं से लड़ने की दवाई देता है ताकि आपकी बॉडी स्ट्रांग हो जाए। तो हम भी आपको एक तरह से दवाई दे रहे हैं।
अच्छा आशीष जी आज के टाइम पे इतनी बारिश हो रही है और इलेक्ट्रॉनिक जो जो डिवाइसेस होते हैं वो भी मतलब काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं और ऐसा कोई डिवाइस है जिससे कि ये चीज़ें मेंटेन रहें?
हाँ जी, हाँ जी, उसी के लिए तो मैं वही आपसे आज बात करने वाला था ना। एक्चुअली क्या है कि humidity, इसका मेन जो प्रॉब्लम है वो है humidity.
प्लीज़ प्लीज़ बताएँ।
अब humidity क्या होती है? हवा में जो एयर है, एयर में वाटर के मॉलिक्यूल्स जब बढ़ जाते हैं तो एयर जो होती है मॉइस्ट हो जाती है, ठीक है? उसी को हम humidity कहते हैं। उसको हम आर एच में नापते हैं, जिसे हम बोलते हैं रिलेटिव humidity.
हम्म।
अब रिलेटिव humidity क्या है? वो ज़ीरो से लेकर हंड्रेड तक की होती है। हमारे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको जो डिज़ाइन किया जाता है वो फोर्टी टू सिक्सटी humidity तक के लिए ही डिज़ाइन किया जा सकता है। ये जो humidity है ये सिक्सटी से ऊपर जाएगी तो आपके जो इक्विपमेंट्स हैं वो अपने आप ख़राब होने चालू हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि इक्विपमेंट मेरा ख़राब क्यों हो रहा है।
मतलब एक ये सबसे बड़ा कारण ये भी हो सकता है कि उस ये जो humidity है इसकी वजह से भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है राइट?
यस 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 बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल ठीक है और इसी कारण से ही जो हम प्रोडक्ट लाए हैं वो है Carrier का dehumidifier.
ओके। ओके।
Carrier का dehumidifier है, Carrier आपने ब्रांड तो सुना ही होगा।
जी।
Carrier जो है वही एसी वाला ब्रांड, बिल्कुल एकदम बहुत बेहतरीन वर्ल्ड क्लास ब्रांड है।
करेक्ट करेक्ट।
135 से ज़्यादा देशों में अपनी सर्विसेज दे रहा है। तो वही प्रोडक्ट हमारा है जो जो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि वो आप पोर्टेबल dehumidifier है, जस्ट आपको प्लग लगाना है और वो मशीन चालू हो जाएगी आपकी।
हम्म।
और जहाँ पे जिस वैल्यू पे आप उसको सेट करेंगे, लाइक 40, 45, 50, 55, 60, वही वैल्यू आपकी वो अचीव कर देगा। उससे क्या होगा, जो आपके इक्विपमेंट हैं लाइक माइक हैं, लाइक लाइट्स हैं, ये सारी आपकी ख़राब होना बंद हो जाएगी। इवन प्रिंटर आल्सो।
अच्छा सर हमें ये तो पता चल गया कि मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइसेस होते हैं वो मतलब किस रीज़न से जल्दी खराब होने के चांसेस होते हैं। अच्छा इसके बाद ये जो आपने मुझे बताया है कि dehumidifier जो है ये मतलब कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इसको हम?
इसको जहाँ भी आपको humidity को कंट्रोल करना है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री होगी, चाहे वो मेडिकल के फील्ड हो गई, जहाँ पे M R I machine, C T scan machine आपने देखी होंगी, करोड़ों रुपए की मशीनें आती हैं।
ओके। हम्म।
तो ये तो छोटा डिवाइस है हमारा, हम इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। लाइक इसको ऑपरेशन थिएटर्स में, आई सी यू में, यानी कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं हम इसको।
ओके। लेकिन सर इसको मेन मतलब मैक्सिमम कहाँ पे यूज़ किया जाता है स्पेशली?
मैक्सिमम तो इसको आप हॉस्पिटल्स वगैरह में जहाँ भी सोफिस्टिकेटेड आपकी मशीन्स हैं या फार्मा कंपनीज़ हैं जहाँ पे आपकी सोफिस्टिकेटेड मशीन है, लाखों करोड़ों रुपए की मशीन है, अगर वो ख़राब हो जाए, इवन मैं तो कहूँगा आपके, आप अपने इसको घर में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि घर में अगर आप इसको यूज़ करो, बिकॉज़ हमारी जो ह्यूमन बॉडी है सबसे महंगी चीज़ तो यही है, अरबों रुपए की है, ठीक है।
हॉस्पिटल्स में। हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
तो आप इसको घर में अगर यूज़ करोगे, पेशेंट होते हैं तो सांस लेने में तकलीफ़ होती है बारिशों के मौसम में, कहते हैं एलर्जिक फील होता है, बहुत घबराहट सी फील होती है, तो उसका सोल्यूशन ये डिह्यूमिडिफायर है। ये क्या करेगा, पर्टिकुलरली जो ह्यूमन बॉडी के लिए डिज़ाइन humidity है, भगवान ने भी ऊपर से डिज़ाइन कर रखी है कि humidity सिक्सटी तक रहेगी तो अपनी बॉडी वेल फंक्शन करेगी, ठीक है ना।
हम्म। <laughs> ओके।
तो इस इसीलिए अब जब भगवान ने कह रखा है कि सिक्सटी humidity पे हमारा सिस्टम बढ़िया काम करेगा, तो क्यों ना इस शरीर को सिक्सटी humidity दी जाए।
बिल्कुल।
तो अल्टीमेटली हमें इक्विपमेंट को तो ध्यान रखना है, अपना खुद का भी ध्यान रखना है। तो इसलिए भी आप अपने घरों में इवन इंटीरियर डिज़ाइनर वगैरह हमारा ये यूज़ करते हैं नॉर्मली अपनी साइट्स वगैरह पे।
हम्म।
जहाँ भी आपकी पेंटिंग्स रखी हैं, घर में रूम आपने बना रखा होगा, पेंटिंग्स का रूम्स है, या आपके जहाँ बच्चे सोते हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो सोते हैं, वहाँ उनके खिलौने होते हैं।
हम्म।
जैसे humidity, अभी बारिश आई बाहर, humidity बढ़ गई, तो वहाँ पे आप उसको यूज़ कर सकते हो।
अच्छा सर, आज के टाइम पे ना लोग एसी भी यूज़ कर रहे हैं काफ़ी हद तक, तो मुझे ये बताइए कि डिह्यूमिडिफायर और एसी में क्या अंतर है?
एग्जैक्टली, मेरे सारे क्वेश्चंस जो आपने क्वेश्चन पूछा एग्जैक्टली वही क्वेश्चन मेरे दिमाग में भी आया था जब मैं डिह्यूमिडिफायर के मार्केट को स्टडी कर रहा था आप ही की तरह।
जी। जी।
एक्चुअली क्या होता है, एसी क्या करता है, वो बेसिकली हवा को ठंडा कर देता है, ठीक है।
ओके।
लेकिन अभी बाहर क्या है, बारिश है, बारिश में हवा आपको क्या ठंडी चाहिए? आपको हवा ठंडी नहीं चाहिए, आपको हवा में से मॉइस्चर निकालना है। कई बार हम आते हैं बाहर से, हमें बाहर का एटमॉस्फेयर तो अच्छा है, लेकिन अंदर जो आपका वो है humidity है, humidity बढ़ने के कारण ही हम एसी का बटन दबाते हैं और एसी ऑन करके बैठ जाते हैं। उस टाइम आपको एसी की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि एसी ठंडी हवा अगर आप बाहर से भीग के आ रहे हैं और ठंडी हवा में अगर आप चले गए तो आप बीमार पड़ जाएंगे।
हम्म।
उसका सोल्यूशन ये है, क्यों डॉक्टर के पास जाना, डिह्यूमिडिफायर लगाना और डॉक्टर से बचाना। अब डिह्यूमिडिफायर क्या है? डिह्यूमिडिफायर वही है जो मैंने आपको बताया ऑलरेडी कि डिह्यूमिडिफायर आपको बचाता है इन सारी प्रॉब्लम से, humidity की प्रॉब्लम से। तो बेसिकली इसका काम है आपको प्रॉब्लम से बचाना।
हम्म। हम्म।
एसी तो आपको ठंडी हवा दे के आपकी तबीयत ख़राब कर देगा। फ्रेंड्स
बिल्कुल, मोस्टली लोग घर पे भीग के, जैसे बारिश हो रही होती है तो भीग के आते हैं और ऊपर से कुछ ना कुछ ये ऑन एसी ऑन कर देते हैं या फ़ैन ऑन कर देते हैं, जबकि वहाँ पे जो ज़रूरत पड़ती है वो इस चीज़ की पड़ती है।
बारिश हो रही है, yes yes yes, AC on कर देते हैं, यस यस यस, तो उससे क्या होता है, यस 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 यस।
हम्म।
कई लोग हमसे ये भी पूछते हैं कि सर एसी तो हमने लगवा ही रखा है, अब डिह्यूमिडिफायर की क्या ज़रूरत है, एसी भी तो आपका पानी निकालता ही है, बीस लीटर पानी एसी निकाल ही देता है एक बाल्टी।
अ, ओके।
तो हमने उनको सजेस्ट किया, सर आपका बड़े कमरे होंगे आपके, फॉर एग्जांपल पाँच सौ छः सौ स्क्वायर फीट का आपका कमरा है, वहाँ पे अगर आप एयर कंडीशनर लगाओगे तो कम से कम तीन टन का एसी लगेगा आपका।
जी। हाँ। हम्म। जी।
इलेक्ट्रिक कंजप्शन कितनी ज़्यादा हो गई उसमें, तीन टन के एसी में।
हम्म।
और वहीं अगर आप डिह्यूमिडिफायर लगाओगे आपका साढ़े सात सौ सात सौ वाट में आपका डिह्यूमिडिफायर लगेगा, यानी कि वहाँ पे अगर हम तीन टन की बात करें तो लगभग पच्चीस सौ वाट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा, और ये आपका कंज्यूम कर रहा है सात सौ वाट।
अच्छा सर, अभी हमने ये इन दोनों में फ़र्क समझा, अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि इनके प्राइसिंग में क्या फ़र्क होता है दोनों में, कि क्या डिह्यूमिडिफायर सस्ता होता है या फिर एसी?
एग्जैक्ट डिह्यूमिडिफायर हमेशा सस्ता होगा आपका, हाँ जी, क्योंकि डिह्यूमिडिफायर जो आता है वो आपकी रेंज चालू हो जाती है पंद्रह हज़ार रुपये से।
ओके। ओके।
अब पंद्रह हज़ार में आपको एसी तो नहीं मिलेगा ना मार्केट में, पंद्रह हज़ार में आपका ये छोटा सा कमरा कवर हो जाएगा, तो आप क्यों एसी की तरफ जाएंगे?
नहीं।
आपका मेन मकसद तो humidity कवर करना है।
तो आशीष जी आपने अभी कई सारी चीज़ें बताई, तो अभी मेरा क्वेश्चन ये है कि इसका सिलेक्शन कैसे करते हैं? जैसे लोग लोगों के पास काफ़ी बड़ा स्पेस होता है, जैसे लोग एसी में सिलेक्शन करते हैं कि मुझे एक टन का चाहिए, दो टन का चाहिए, तीन टन का चाहिए, तो इसके लिए हमारा क्या प्रोसेस रहता है सिलेक्शन करने का, अगर हमारा छोटा रूम हो या बड़ा रूम हो, तो प्लीज़ बताएं।
जैसे एसी में आप करते हैं सौ स्क्वायर फुट का टेन बाय टेन का अगर आपका कमरा है तो आप एक टन का एसी यूज़ करते हैं।
हम्म।
अगर आपका दो सौ स्क्वायर फुट का एरिया है तो आप दो टन का एसी यूज़ करते हैं।
हम्म।
सेम कॉम्बिनेशन यहाँ पे चलता है। यहाँ पे चलता है अगर आपका टेन बाय टेन का आपका कमरा है तो वहाँ पे आपको टेन लीटर का चलेगा, यानी ये लीटर्स में निकालता है, because ये पानी जिस इंटेंसिटी से निकालता है उसी के हिसाब से ही कंपनी ने इसको क्लासीफाई कर रखा है।
जी।
लाइक दस लीटर, बीस लीटर, तीस लीटर, चालीस लीटर। फॉर एग्जांपल अगर पचास लीटर का डिह्यूमिडिफायर है वो पाँच सौ स्क्वायर फुट एरिया को कवर करके चलेगा।
हम्म।
अगर आपका कमरा चार सौ स्क्वायर फुट का है तो आपको चालीस लीटर का डिह्यूमिडिफायर चाहिए।
अच्छा आशीष जी, आपने मुझे ये तो बता दिया कि स्पेस वाइज मतलब किस तरीके से हम, हमें सिलेक्शन करना चाहिए, तो आप मुझे ये बताइए कि कौन सा डिह्यूमिडिफायर लेना चाहिए और किस ब्रांड का लेना चाहिए, कौन सा बेस्ट रहता है?
हम्म। देखिए, जब आप एसी लेने जाते हैं तो क्या चीज़ देखते हैं कि बढ़िया ब्रांड होना चाहिए, लुक वाइज अच्छा होना चाहिए।
एग्जैक्टली। बिल्कुल।
तो वही मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि कैरियर ब्रांड का, हमारा कैरियर आपने सुना होगा, एसी का ब्रांड है, वेल नोन ब्रांड है। तो कैरियर ब्रांड है, वर्ल्ड वाइड ब्रांड है, 135 देशों से ज़्यादा में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है।
ओके।
तो Carrier brand is a good choice.
हम्म। अच्छा आशीष जी, आपने मुझे ये तो बता दिया कि कौन सा ब्रांड लेना ज़्यादा बेस्ट है, जैसे आपने बताया कि कैरियर का ब्रांड काफ़ी बेस्ट है इस चीज़ में, तो अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि इसकी इलेक्ट्रॉनिक जो कंजप्शन है ये मैं जानना चाहता हूँ, क्या ये एज़ कंपेयर टू एसी ज़्यादा लेता है या फिर क्या?
जी जी जी। मुझे बताते बहुत खुशी हो रही है कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक कंजप्शन है इसकी, ये बहुत कम है।
हम्म हम्म। ओके।
यानी कि जैसे आप दस बाय दस के रूम के लिए एक टन का एसी लगाते हो, ठीक है, ये आपका दस बाय दस के कमरे के लिए दस लीटर का डिह्यूमिडिफायर लगेगा।
ठीक है।
और दस लीटर का डिह्यूमिडिफायर आपका पहली बात तो बहुत सस्ता आएगा, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा मुझे बताते बड़ी खुशी हो रही है कि पावर कंजप्शन जो ये करेगा मात्र हंड्रेड वाट करेगा बस।
फिर तो ये ज़्यादा बेटर है, हमारी इलेक्- बिजली को भी सेव करेगा।
यस, बिल्कुल
अच्छा आशीष जी, मैं ये और जानना चाहता हूँ कि आज के टाइम पे बहुत जल्दी लोगों को ना एलर्जी हो जाती है, राइट? जैसे बारिश हो रही है तो बाहर से भीग के आए तो एलर्जी हो गई, या जनरली हम, अ, कहीं ट्रैवल करके आए तो एलर्जी हो गई, तो ऐसे चीज़ों में कैसे ये हेल्प कर सकता है हमारी?
बिल्कुल, आपका क्वेश्चन एकदम एग्जैक्ट बढ़िया क्वेश्चन है आपका। और मैं आपको यही बताने वाला था इसका कि क्या था कि ये जैसे ही हम अंदर आते हैं, अपने घर में हमने एंट्री करी, घर के एटमॉस्फेयर के हिसाब से हमारी बॉडी ने एडजस्ट किया, तो वहाँ पे क्या होता है कि humidity बड़ी होने के कारण जितनी बैक्टीरियाज, फंगीज, वायरसेस वगैरह ये एक्टिवेटेड होते हैं ऑलरेडी जैसे ही हम एंट्री करते हैं, क्योंकि ये humidity ही इनको ग्रोथ करती है।
जी। जी। हम्म। हम्म। ठीक है।
Humidity के कारण ही ये, ये बैक्टीरियाज, फंगीज, वायरसेस वगैरह ग्रोथ करते हैं।
ओके।
तो जैसे ही हमने इसमें से मॉइस्चर निकाल लिया तो ये ऑटोमेटिक ही हवा नरम हो जाएगी और आपको सांस लेने में कोई तकलीफ़ नहीं आएगी।
हम्म। ठीक है। ओके।
एक्चुअली क्या होता है कि जो humidity है, जो आप बात कर रहे हैं एलर्जी की, एलर्जी क्या है, ये बेसिकली एयरबोर्न डिजीज़ है।
यानी कि हवा से पैदा होती है। हवा में गंदगी आ जाती है, बैक्टीरिया फंगी जाती है, जिसे हम इनहेल करते हैं। तो हमें कई बार आप अंदर आते होंगे, आपको खांसी, जुकाम, फिर बुखार भी हो जाता है कई बार आपको।
हम्म। जी।
अगले दिन आप जैसे बारिश से भीग के आए आप, आपको नहीं पता कि अगले दिन आप सुबह उठते हो तो देखते हो यार आज तो बुखार हो गया। अब बुखार का कारण क्या था? बुखार का कारण यही था जो बैक्टीरिया, फंगिस, वायरसेस वगैरह हुए। डॉक्टर भी आपको क्या दवाई देता है? इन्हीं से लड़ने की दवाई देता है ताकि आपकी बॉडी स्ट्रांग हो जाए।
हम्म। करेक्ट।
तो हम भी आपको एक तरह से दवाई दे रहे हैं। डिह्यूमिडिफायर जो है ये लड़ता है बेसिकली humidity से, आपका संरक्षक है, आपकी रक्षा करता है।
हम्म।
हर एक मोमेंट पे आपकी बॉडी के साथ खड़ा है ये। जैसे ही humidity बढ़ी, इसने हमला किया उस पर, humidity को धराशायी करके अपने उसी को लेवल में ला देगा।
मतलब आम शब्दों में अगर बोला जाए तो बैक एंड में ये हमारे प्रोटेक्शन के काम आता है एक तरह से, बीमारियों को कम करने के काम आता है।
प्रोटेक्शन के काम आता है।
हमारे जो एक तरह से इन्वायरमेंट है, चाहे वो कोई भी रूम हो गया या फिर एक तरह से जहाँ पे भी ये लगा हुआ है वहाँ पे उसको प्योरीफाई कर देता है एकदम से, जो एक इंसान को चाहिए रहती है जिस तरह से चीज़ें।
जी जी, प्योरीफाई कर दे। जी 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 जी।
अच्छा आशीष जी, आपने सारी चीज़ें मतलब बताई इसके बारे में, तो मैं ये जानना चाहता हूँ आखिरी में, क्योंकि अब आखिरी बात आई सिलेक्शन की, कि अगर हम इसको परचेज़ करने जाते हैं या फिर जैसे जो आपने ब्रांड बताया वो हम लेने जाते हैं, तो लेते समय किन किन बातों को ध्यान रखना चाहिए, मतलब सिलेक्शन कि फाइनल सिलेक्शन कैसे करना चाहिए, एक बार प्लीज़ बता दीजिए।
फाइनल सिलेक्शन आपको करना है कि आपके घर का कमरा कितना बड़ा है, वो सौ स्क्वायर फुट है, दो सौ स्क्वायर फुट है, तीन सौ स्क्वायर फुट है, यानी स्क्वायर फुट मेज़र करने हैं सबसे पहले, उसकी लंबाई कितनी है और चौड़ाई कितनी है, ठीक है।
हम्म। ओके। हम्म।
उस रूम के हिसाब से ही आप हमें बताएंगे कि अगर सौ स्क्वायर फुट का आपका कमरा है तो आप दस लीटर का लगाइए, दो सौ स्क्वायर फुट का है तो बीस लीटर का, ऐसे ही आपको तीन सौ के लिए तीस, चालीस, पचास, पाँच सौ स्क्वायर फुट तक के कमरे को ही कवर करके चलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर फॉर एग्जांपल आपका बड़ा कमरा है, ठीक है, तो इसको आप मल्टीपल लगा सकते हैं, एक इस कोने में लगा दिया, एक दूसरे कोने में लगा दिया। It's an portable device. आप अभी इस रूम में बैठे हैं तो इस रूम में लगा दिया, दूसरे रूम में बैठे हैं तो दूसरे रूम में, जहाँ भी आपको humidity की प्रॉब्लम को फेस करना है, यानी कि उससे लड़ना है, तो वो आप कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इसका यूज़ हम इंटीरियर में भी करते हैं, जहाँ पे आप सीनरी वगैरह रखते हैं घरों में, या बहुत आपके सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स होते हैं, इसको आप डेटा सेंटर्स में यूज़ कर सकते हैं, इसको आप अपने घरों में यूज़ कर सकते हैं, इसको आप किसी पार्टी हॉल में यूज़ कर सकते हैं, इसको आप अपने किसी फंक्शंस में यूज़ कर सकते हैं, इसको आप हॉस्पिटल्स में यूज़ कर सकते हैं, इसको आईसीयू में यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
इसके लिए वैरायटी ऑफ एप्लीकेशंस इसके लिए बनाई गई हैं। जहाँ भी आपको humidity ज़्यादा दिख रही है वहीं पर इस इक्विपमेंट को डाल दीजिए, आप वहीं पर लड़ेगा और humidity को धराशायी करके अपने लेवल पे उसको ला देगा चालीस से साठ, या जो भी आप humidity का ही एप्लीकेशन है जहाँ पे humidity सिक्सटी फाइव चाहिए, तो ऐसा नहीं है सिक्सटी फाइव नहीं कर पाएंगे, सिक्सटी फाइव भी करेगा।
हम्म। हम्म।
ये thirty five to eighty five जहाँ भी आपको चाहिए आप इसको सेट कर सकते हैं। जहाँ भी आपको humidity सेट करनी है वो आप humidity सेट कीजिए, ये आपका उसी के अकॉर्डिंगली एटमॉस्फेयर के हिसाब से अपना लोड बढ़ा देगा।
अच्छा आशीष जी, आपने बहुत सारी चीज़ें बताई और अब तक जितने भी क्वेश्चन थे काफ़ी अच्छे तरीके से आपने हमें वैल्यू दी, इन्फॉर्मेशन दी उसके प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जो जाते-जाते आप लोगों को बताना चाहते हैं जो ये वीडियोस देख रहे हैं, कि किन-किन बातों को ध्यान रखना चाहिए जब हम इसे परचेज़ करने जाते हैं और इसे परचेज़ कहाँ से कर सकते हैं?
सबसे मेन पॉइंट जो है वो है आपको रूम का एरिया देखना है कि आपका रूम कितना बड़ा है। जैसे आप एसी में देखते हैं कि आपको एक टन का एसी चाहिए, डेढ़ टन का एसी चाहिए, दो टन का एसी चाहिए, रूम के एरिया के हिसाब से आप डिसाइड करते हैं।
ओके। हम्म। जी जी।
ऐसी इसमें सेम सेम पैरामीटर इसमें आपका डिसाइड, यही डिसाइडिंग फैक्टर है आपका कि आपका रूम का एरिया क्या है।
हम्म।
ठीक है, जैसे आपका रूम है हंड्रेड स्क्वायर फीट का तो आपको टेन लीटर का डिह्यूमिडिफायर लगेगा। अगर आपका जो एरिया है वो फाइव हंड्रेड स्क्वायर फीट का है तो आपको फिफ्टी लीटर का डिह्यूमिडिफायर लगेगा।
ओके।
अगर आपका रूम इससे बड़ा है तो आप इसको मल्टीपल में बढ़ा सकते हैं, यानी कि दो पीस, तीन पीस, चार पीस आप यूज़ कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका रूम कितना बड़ा है। ठीक है, और सेकेंडली हमको चूज़ करते टाइम ये देखना है कि ब्रांड कौन सा ले रहे हैं हम।
हम्म।
और इसमें जो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ वो है कैरियर ब्रांड का डिह्यूमिडिफायर है। लुक क्या है इसका, किस टाइप से, बॉडी किस टाइप की है। हम जो आपको डिह्यूमिडिफायर प्रेजेंट कर रहे हैं ये है आपका कैरियर ब्रांड का। और जो पोर्टेबल डिह्यूमिडिफायर है प्लास्टिक बॉडी का है, यानी कि आपको प्लास्टिक बॉडी मिल रही है इसमें, जो कि रिजिड बॉडी है, ए बी एस कोटेड, बिल्कुल बेहतरीन बॉडी है इसकी।
हम्म। ठीक है। हम्म।
ठीक है, पोर्टेबल डिवाइस है आपका ये। मतलब आपको ये भी देखना है कि ये जो डिवाइस है आपका पोर्टेबल है या नॉन पोर्टेबल है।
ओके।
कहीं ऐसा तो नहीं है आपने किसी डीलर से ले लिया और वो आपको पोर्टे नॉन पोर्टेबल डिवाइस दे दिया, उसको आप उठा के रख ही नहीं सकते। तो इसलिए आपको ये भी ज़रूर देखना है कि डिवाइस आपका पोर्टेबल होना चाहिए, जिसको आप अपने रूम के अकॉर्डिंगली, अपने यूज़ के अकॉर्डिंगली शिफ्ट कर पाएँ।
हम्म।
और थर्ड चीज़ आपकी ये है कि आपका जो लुक है वो किस टाइप्स का लुक आ रहा है।
हम्म।
जो कैरियर ब्रांड आपको दे रहा है डिह्यूमिडिफायर, इसमें आपको ऑफ वाइट कलर का लुक आ रहा है और प्रॉपर डिस्प्ले, बढ़िया डिस्प्ले इसमें आती है। तो आपको मेन लुक को भी हैंडल करना है कि लुक कैसी आपको चाहिए।
हम्म।
लुक एकदम बेहतरीन आती है।
मतलब वाइट कलर ज़्यादा एफिशिएंट है, ये सबके साथ चल जाता है।
वाइट कलर आपका बेसिकली इंटीरियर से आपका मैच कर जाएगा, और जब आपके इंटीरियर से मैच करेगा तो आपको लुक भी तो आनी चाहिए ना प्रोडक्ट की, क्योंकि because हम घर में यूज़ प्रोडक्ट कर रहे हैं और अगर उसमें लुक ही नहीं आई तो वो फिर हमारा पैसा लगाने वेस्ट हो जाता है।
बिल्कुल। हम्म।
तो कस्टमर सर्विस के लिए और परचेस के लिए मैं Madhav Trading Company, हम पिछले दस साल से अपनी सेवाएं दे रहे हैं इसी डिह्यूमिडिफायर के फील्ड में।
ओके। हम्म।
ठीक है, और हम कैरियर के ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर हैं, फरीदाबाद में बेस्ड हैं हम। आप इसे किसी भी मोड ऑफ पेमेंट से ख़रीद सकते हैं, लाइक कैश ऑन डिलीवरी, आप कैश में ही पे कर सकते हैं, आप इसको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, आप इसको कैसे भी इसको परचेज, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं आराम से।
हम्म। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन से भी। हम्म।
जो आपको जैसे सूटेबल हो वैसे आप ऑल इंडिया कहीं से भी आप हमें ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। हमारा जो बेस ऑफिस है हमारा पलवल में है, आप हमें फ़ोन पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कि नंबर आ रहा होगा यहाँ पे स्क्रीन में, उस नंबर पे आप हमें फ़ोन कर सकते हैं।
जी।
आप एक मे, आप मेल के थ्रू भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।
अब जैसे बहुत सारे लोग हैं जो वीडियोस अलग अलग सिटीज़ से देख रहे हैं, कोई मुंबई से होगा, कोई दिल्ली से होगा, कोई फरीदाबाद से होगा, और हम अ, पलवल से हैं, यानी आपकी जो कंपनी है वो पलवल से है, तो आप कैसे सर्विसेज दोगे उनको, आप ये कैसे मैनेज करोगे?
यस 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 जी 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 जी।
क्योंकि जी।
बेसिकली क्या है, इसमें सबसे मेन चीज़ है, जैसे आप एसी परचेस करते हैं तो आपको ये नहीं सोचना होता कि यार एसी की सर्विस मिलेगी या नहीं मिलेगी।
हम्म। जी।
कारण क्योंकि आपको बाहर के वेंडर भी आपको ऑलरेडी सर्विस दे देते हैं आराम से। आपको अगर सर्विस की नीड होगी तो आपके पास टोल फ्री नंबर होगा कंपनी का, आप टोल फ्री नंबर पे कांटेक्ट करके किसी भी कैरियर रिप्रेजेंटेटिव को आप फ़ोन कर सकते हैं, वो आपके घर पे आएगा, आपको सर्विस देगा।
हम्म। हम्म। ओके।
साल की इस इक्विपमेंट में सर्विस है, उसके बाद आप चाहें तो इसको बाहर से भी सर्विस, जैसे आप नॉर्मल एसी की सर्विस कराते हैं, आप कंपनी से बाहर भी सर्विस करा सकते हैं। जो पर्सन आपका एसी की सर्विस कर रहा है वही पर्सन आपके डिह्यूमिडिफायर की सर्विस भी कर देगा। बिकॉज द फिनोमिना, जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली एसी का, वही इसमें यूज़ किया गया है। लेकिन क्योंकि एसी का काम है ठंडी हवा देना, इसका काम आपको ठंडी हवा देना नहीं है, इसका काम है आपको मॉइस्चर को रिमूव करना।
हम्म।
तो ये आपको समझना पड़ेगा। ये भी कंप्रेसर बेस्ड है, जो कंप्रेसर आपका एसी में लगा होता है वही कंप्रेसर आपका इसमें लगा होता है। इस मशीन को आप 24 घंटे के लिए चला सकते हैं। जैसे आप जैसे आप रेफ्रिजरेटर को एक बार आपने बटन दबाया, आप भूल जाते हैं कि मशीन मुझे बंद करनी है नहीं करनी, और आप कभी रेफ्रिजरेटर को बंद भी नहीं करते।
ओके, मतलब हम्म। नहीं।
उसी हिसाब से ये डिह्यूमिडिफायर प्रोडक्ट है, इसमें आपको भूल जाना है, हमने बटन दबा दिया बस दैट्स इट, ऑटोमेटिक आपकी लाइट जाएगी, मशीन बंद होगी, ऑटोमेटिक आपकी लाइट आएगी, आपकी मशीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
जिस humidity पे आपने सेट कर रखा है वही humidity अटेंड करके ऑटो कट हो जाएगी मशीन। फॉर एग्जांपल आपने 60 पे humidity सेट कर दी, तो ये जो मशीन है आपकी 60 से जैसे ही ऊपर humidity जाएगी मशीन विल स्टार्ट वर्क.
हम्म।
जैसे ही humidity आपकी 60 से नीचे चली गई तो मशीन का कंप्रेसर ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा और वो आपको पर्टिकुलरली उसी इंस्टेंट पे आके बंद हो जाएगा।
हम्म।
लाइक इट्स लाइक से ए रेफ्रिजरेटर, कोई भी रेफ्रिजरेटर या एसी वाला जो वेल नोन है आपकी सिटी में, आप उससे भी सर्विस ले सकते हैं, वो भी बहुत आसान है।
हम्म। ओके।
जब भी हम आपको बिलिंग करते हैं तो हमारा नंबर जो होता है, हम हर एक बिल में अपना नंबर अटैच करते हैं, उस नंबर पे आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। फ्रॉम नाइन टू फाइव आप उस नंबर पे रिंग कर सकते हैं।
हम्म।
हमारी टीम आपको ऑन कॉल, बेशक से आप देश के किसी भी कोने में और किसी भी शहर में आप रह रहे हो, हमारी टीम आपके लिए हमेशा और हमेशा तत्पर रहेगी और आपके सॉल्यूशन के लिए हम काम कर रहे हैं, बिकॉज आप हैं तभी तो हम हैं।
हम्म।
जो हमारा मेन काम है वो आपको केवल प्रोडक्ट बेचना नहीं, आपको सर्विसेज देना भी है। दस साल से हम इस इक्विपमेंट को सप्लाई कर रहे हैं और सर्विस भी दे रहे हैं।
इंस्टॉल कर रहे हैं।
बिकॉज कैरियर का ट्रस्ट है, कैरियर के प्रोडक्ट में जान है, दम है, उसी दम के साथ हम आगे बढ़ते जा रहे हैं और उसी दम के साथ इन बैक्टीरिया, फंगीज, वायरसेस से लड़ रहे हैं। आई होप आपको ये मेरा पॉडकास्ट बहुत अच्छा लगा होगा और ये पॉडकास्ट में मैंने जो जो डिटेल आपके साथ शेयर की, को ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब जो नंबर फ्लैश जो स्क्रीन पे कर रहा है, इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप मेरी टीम के साथ जुड़ सकते हैं। जो भी आपके क्वेश्चन, उस क्वेश्चंस को आप हमसे साझा कर सकते हैं, उस क्वेश्चंस के बेस पे हम आपको सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।